कहानी है Vendam नामी एक आदमी की, जो एक फोटोग्राफर है। वो एक सुनसान सहरा में आया है क्योंकि उसे आज होने वाले पूरे सूरज ग्रहण की पिक्चर्स लेनी थी। सड़क खत्म होने के बाद इस सहरा में उसे परफेक्ट पॉइंट ढूंढने के लिए काफी चलना पड़ता है। सूरज ग्रहण से पहले वो अपना सेटअप लगा चुका था। सूरज ग्रहण की पिक्चर्स लेने के बाद उसे शाम होने से पहले पहले इस सहरा से बाहर निकलना था। वो पैदल चलते हुए जब अपनी गाड़ी तक जा रहा था तो रास्ते में उसे इस सुनसान सहरा में एक रोता हुआ बच्चा मिलता है। इस सुनसान इलाके में एक अकेले बच्चे का होना अजीब बात थी। Vendam इधर उधर देखता है, आसपास कोई इंसान नहीं था जिसे वो इस लड़के का साथी या फैमिली माने कि बच्चा किसी बड़ी मुसीबत में ना आ जाए। Vendam उसे अपने साथ ले जाने का फैसला करता है। बच्चा उसकी कोई बात नहीं सुनता और आगे आगे बढ़ता रहता है। Vendam पूछता है, ओ बच्चे तुम कहाँ जा रहे हो? जिस पर वो बच्चा जवाब देता है कि वहीं कहीं मेरे माँ बाप खो गए हैं और मैं उन्हें ढूंढने जा रहा हूँ। ना चाहते हुए भी Vendam को इस बच्चे का पीछा करना पड़ा था। वो बच्चा Vendam को उसकी कार से कई किलोमीटर उल्टी डायरेक्शन में लाकर छोड़ देता है और हंसते हुए बिना उससे कुछ कहे वहाँ से भाग जाता है। Vendam ये बात समझ गया था कि ये बच्चा किसी चाल के तहत उसे यहाँ लाना चाह रहा था, पर अब आगे Vendam के साथ क्या होने वाला था वो ये नहीं जानता था। वो हर हाल में शाम होने से पहले तक अपनी कार तक पहुंचना चाह रहा है, पर वो ये भी जानता है कि जितनी दूर वो आ चुका है वो जितना भी चल ले रात हो ही जाएगी और अंधेरे में वो इस सहरा में भटक जाएगा। और उसके साथ यही हुआ था। रात काफी हो चुकी थी और वो खो चुका था। वो अब यहाँ एक पत्थर के नीचे रात गुजारने का फैसला करता है और थोड़ी ही देर गुजरने के बाद Vendam को करीब ही कहीं से कुछ आवाजें आती हैं। उन आवाजों का पीछा करने पर वो एक खाई में पहुंचता है जिसकी गहराई में एक घर था। वहां बंधी एक रस्सी की सीढ़ी का सहारा लेते हुए Vendam उस घर तक पहुंच चुका था। वो घर का दरवाजा नॉक करता है, उसे मदद की जरूरत थी, लेकिन जब अंदर से कोई जवाब नहीं आता तो मजबूरन Vendam को जबरदस्ती इस घर के अंदर आना पड़ा है। अजीब बात थी, किसी अनजान इंसान के अंदर आने पर भी ये औरत बिल्कुल नहीं घबराई थी। वो अपने काम में मगन रहती है। Vendam उससे कहता है कि मैं यहाँ खो गया हूँ और मुझे फोन की जरूरत है, क्या आपका फोन मुझे मिल सकता है? ये औरत कोई जवाब नहीं देती और उसके सामने खाना रख देती है। Vendam यहाँ उसे अपनी कहानी सुनाना शुरू करता है और कहता है कि मैं एक बच्चे की मदद करना चाह रहा था, लेकिन उसने मुझे धोखा दिया। जिन सभी बातों के जवाब में ये लड़की उसे कहती है कि काफी रात हो रही है, तुम्हें सोना चाहिए। Vendam भी खामोश होकर सोने चला जाता है, जिसके बाद ये लड़की Vendam के सामने ही कपड़े चेंज करती है और खुद सोने चली जाती है। सुबह जब Vendam उठा तो वो लड़की सो रही थी। Vendam उसके घर कुछ पैसे रखकर यहाँ से जाने के लिए जब बाहर निकलता है तो देखता है कि जिस सीढ़ी के जरिए वो इस खाई में आया था वो सीढ़ी यहाँ थी ही नहीं। ये जगह काफी गहराई में थी चारों तरफ बड़े बड़े गर्म पहाड़ थे और यहाँ से बाहर निकलने का और कोई रास्ता नहीं था। उस लड़की के जागने पर Vendam उससे पूछता है कि वो सीढ़ी कहाँ गई। लड़की कहती है मुझे नहीं मालूम, वो लोग कभी कभार ही उस सीढ़ी को वहाँ रखते हैं। Vendam उससे पूछता है कि यहाँ कोई और लोग भी रहते हैं, जिस बात का लड़की कोई जवाब नहीं देती। Vendam अब इंतजार करता है कि शायद वो लोग सीढ़ी वहाँ वापस लगा देंगे। टाइम पास के लिए वो इधर उधर की तस्वीरें लेने लगता है और दोपहर तक जब वहाँ कोई सीढ़ी नहीं आती तो Vendam खुद ही इन पहाड़ों के ऊपर चढ़ने का फैसला करता है। पर इन गर्म पहाड़ों पर चढ़ना काफ़ी मुश्किल था। मजबूरन उसे दूसरी रात में यही गुजारनी पड़ी। अगले दिन भी जब वहाँ कोई सीढ़ी नहीं मिलती तो Vendam Alina नामी इस लड़की से एक कपड़ा और एक हथौड़ी लेकर इन पहाड़ों के ऊपर चढ़ने की कोशिश करता है। इस मर्तबा वो काफ़ी हद तक कामयाब भी हो चुका था कि तभी ऊपर कुछ लोग आते हैं। वो लोग ऊपर से Vendam के ऊपर एक मरी हुई मुर्गी फेंकते हैं, जिसकी वजह से Vendam डिसबैलेंस होकर नीचे गिर जाता है। इतनी ऊंचाई से गिरने की वजह से वो बेहोश हो चुका था। पूरा दिन वो वहीं पड़ा रहा और रात में जब उसे होश आया तो उसने देखा कि हथौड़ी उसके पाँव में लग चुकी है। पूरा दिन छोड़कर इस वक्त पर Vendam को दर्द से चिल्लाता देखकर Alina उसकी मदद को आती है। वो उसके पाँव से हथौड़ी निकालकर उसको पट्टी बांध देती है और ऐसे Vendam और दो दिन के लिए यहीं पर फंस जाता है। दो दिन बाद वो दोबारा यहाँ से निकलने की कोशिश करता है, पर इस मर्तबा भी सीढ़ी पहाड़ों पर नहीं थी। वो जोर जोर से चिल्लाता है और कहता है कि अगर कोई ऊपर है और मुझे सुन रहा है तो मेरी मदद करे। उसकी चीखें सुनकर Alina भी बाहर आती है। वो Alina से पूछता है कि आखिर कौन हो तुम और मुझसे क्या चाहते हो। Alina घबराते हुए Vendam से कहती है कि मैं तुम्हारा ख्याल रख सकती हूँ, मैं तुम्हें खाना दे सकती हूँ। Vendam कहता है मुझे खाना नहीं चाहिए, मुझे बस अपनी जिंदगी में वापस जाना है। Alina यहाँ Vendam के करीब आने की भी कोशिश करती है, फिर Vendam उससे दूर चला जाता है और तभी वहाँ ऊपर कुछ लड़के उसे देखकर कहते हैं, और लड़के तुम मदद के लिए चिल्ला रहे थे, बताओ तुम्हें क्या चाहिए। इन्हें देखकर Vendam बहुत ज्यादा खुश होता है और कहता है मुझे बस रस्सी चाहिए जो मुझे यहाँ से निकाल ले। ये लड़का उसे ये कहकर यहाँ से चला जाता है कि मैं रस्सी ढूंढ कर लाता हूँ, तो मेरा यहाँ इंतजार करना। Vendam बहुत खुश था, उसे एक उम्मीद नजर आई थी। कुछ देर बाद रस्सी भी उसको दे दी जाती है। वो लड़के Vendam से कहते हैं कि इस रस्सी को अपने इर्द गिर्द अच्छे से लपेट लो। Vendam भी उसे अपने इर्द गिर्द अच्छे से बांध लेता है और वो लड़के उसे ऊपर की तरफ खींचना शुरू करते हैं, लेकिन दरमियान में ही इन लड़कों ने Vendam को ऊपर खींचना बंद कर दिया था। अब वो Vendam को रस्सी से बुरी तरह झुला रहे थे। Vendam जोर जोर से चिल्लाता है कि रोक दो मुझे, ऐसा ना करो, पर वो लोग उसकी कोई बात नहीं सुनते। और फिर एक पॉइंट पर Vendam एक पहाड़ी से टकरा कर बेहोश हो जाता है। तब Alina आकर इनसे इनकी लैंग्वेज में बात करते हुए कहती है कि उसे छोड़ दो। अब बच्चे उसे नीचे गिरा देते हैं। Vendam को जब होश आया तो वो Alina के बेड पर था। वो दोबारा यहाँ से बाहर जाने के लिए खड़ा हो जाता है। उसके जख्म अभी भरे नहीं थे, वो आगे जा नहीं पाता और वहीं जमीन पर लेट जाता है। इस वक्त पर Alina उसके पास आती है और उसे समझाती है कि वो इतनी आसानी से यहाँ से नहीं निकल सकता। जितना जल्दी हो सके वो अपनी किस्मत को कबूल कर ले। अब उसे यही रहना पड़ेगा। Vendam जिसे भी ये बात समझ आ गई थी कि वो इतनी आसानी से यहाँ से नहीं निकल सकता, वो Alina की बात मान लेता है। दिखाया जाता है कि कुछ ही दिनों में ये दोनों फैमिली की तरह एक साथ रहने लगे थे। वो बच्चे जिन्होंने Vendam को यहाँ फंसाया था, वो थोड़े थोड़े अरसे के बाद इनकी ज़रूरत की चीज़ें इन्हें दे दिया करते थे। Alina Vendam के लिए खाना बनाती, उसके कपड़े धोती, उसका सारा काम करती, जबकि Vendam ने यहाँ पर सब्जियाँ उगाने का काम शुरू कर दिया था। पर इस सब के बावजूद भी Vendam को एक उम्मीद बाकी थी कि वो यहाँ से बाहर चला जाएगा। और फिर एक दिन लड़कों ने सामान के साथ इनको अल्कोहल भी दी, जिसका इस्तेमाल रात में Vendam ने काफी किया और नशे की हालत में उसे पता ही नहीं चला कि कब वो Alina के काफी करीब आ गया। खैर अगला दिन होता है और आज भी दोबारा Vendam यहाँ से निकलने की कोशिश में लग जाता है, लेकिन रास्ता तो कोई था नहीं। पर आज एक उम्मीद की किरण उसके लिए आई थी। एक लड़का उससे बातें करता है और उसे कहता है कि मैं पढ़ना चाहता हूँ, क्या आप मुझे पढ़ा सकते हैं? Vendam उसे कहता है हाँ क्यों नहीं, जरूर, एक मर्तबा तुम मुझे यहाँ से बाहर निकाल लो, हम बाहर जाकर एक फैमिली बन जाएंगे और वहाँ मैं तुम्हें सब कुछ सिखा दूंगा। वो लड़का जवाब में कहता है पता नहीं, शायद मैं ऐसा नहीं कर पाऊंगा, मैं आपको यहाँ से बाहर तभी निकाल सकता हूँ जब मेरे बाकी साथी या तो कहीं दूर गए हों या फिर सो रहे हों, लेकिन हाँ मैं आपकी मदद जरूर करूंगा, आप तैयार रहना। Vendam कहता है हाँ क्यों नहीं, जरूर। उनकी इन्हीं बातों के दौरान ऊपर उस लड़के के साथी ने आकर उसे Vendam से बातें करते देखकर उसे पकड़ लिया था। अब जब वो घर आता है तो Alina उसे बताती है कि वो प्रेग्नेंट है, जो सुनने के बाद Vendam काफी परेशान हो चुका था। काफी अरसे का वक्त भी गुजर गया था और अभी तक वो बच्चा जिसने कहा था कि वो Vendam की मदद करेगा वो भी नहीं आया था। और एक रात अब उन्हें ऊपर से लड़कों की अजीबोगरीब आवाजें सुनाई देती हैं, जिस पर Alina बताती है कि वो लड़के अपना कोई रिचुअल कर रहे हैं। Vendam की अगली सुबह Alina की रोती और चिल्लाती आवाजों से हुई थी। वो जब बाहर आता है तो देखता है कि वो लड़का जिसने Vendam की मदद करने को कहा था उसको इन लोगों ने मारकर ऊपर पहाड़ों में लटका दिया था और उसे ही देखकर Alina जोर जोर से रो रही थी। वो Vendam से कहती है कि ये मेरा बच्चा था और तुम्हारी वजह से मारा गया। वो गुस्से में होती है और एक लकड़ी का टुकड़ा उठाकर Vendam को मारना शुरू करती है। वो Vendam को इतना मारती है, इतना मारती है कि वो बेचारा बेजान हो गया था। जिसके बाद Alina ने उसे एक पिंजरे में कैद कर दिया। नौ महीने तक वो इसी पिंजरे में कैद रहा। Alina उसे खाना और पानी दे देती थी जिसे वो जानवरों की तरह खाता था। इतना अरसा गुजरने के बाद एक और उम्मीद Vendam के लिए जागी थी। उसे खाई के ऊपर एक लड़की नजर आई थी जो Vendam को इस पिंजरे में बंद देखकर भी हैरान हो रही थी। Vendam उससे मदद मांगता है और उसे यहाँ से निकालने को कहता है। ये लड़की भी फौरन उसकी मदद के लिए किसी को लेने जा, लेकिन कुछ ही देर में ऊपर वो लड़के जिन्होंने Vendam को यहाँ कैद किया हुआ था वो उस लड़की को भी पकड़ लेते हैं। इन लड़कों ने Vendam के सामने ही उस लड़की का मर्डर कर दिया था और इसके बाद Vendam ये समझ जाता है कि वो कभी इस जहन्नुम से बाहर नहीं निकल पाएगा। कुछ दिन गुजरते हैं और Vendam को एक दिन जिस देखकर Vendam ये अंदाजा लगाता है कि यहाँ एक पूरा कबीला रहता होगा। Alina के पास भी कुछ दिनों में एक बेबी होने वाला था। Vendam Alina से कहता है कि ऐसे वक्त पर तुम्हें मेरी ज़रूरत पड़ सकती है, तो मुझे बाहर निकालो, मैं तुम्हारी मदद करूंगा। लेकिन Alina ये कहते हुए उसे मना कर देती है कि नहीं, मैं सब कुछ खुद संभाल लूंगी, मैं पहले भी ये काम कर चुकी हूँ। और Alina का जवाब सुनने के बाद Vendam उससे कहता है कि प्लीज़ मुझे इस जेल से बाहर निकालो, मुझे इस जहन्नुम की ज़िंदगी से आज़ाद कर दो, अगर तुम ऐसा नहीं कर सकती तो मुझे मार दो। Alina ये सारी बातें सुनते सुनते यहाँ से जा चुकी थी और Vendam यही बातें बार बार चिल्ला रहा था। कुछ दिन के बाद दोबारा Alina Vendam के पास आती है। वो उसका पिंजरा खोलकर उससे कहती है कि प्लीज़ मेरी मदद करो, मैं मुश्किल में हूँ। Vendam ना चाहते हुए भी उसकी मदद को बाहर आ जाता है, लेकिन वो खुद भी इतने दिन इस पिंजरे में रहने की वजह से ठीक से चल नहीं पा रहा था। आज Vendam देखता है कि वो सीढ़ी यहाँ पर मौजूद थी जिसके जरिए वो यहाँ से बड़ी आसानी से निकल सकता था, पर वो अपने आप को आज़ाद करवाने से बेहतर Alina की मदद करने को समझता है। Alina के पास एक बेटा पैदा हुआ था जिसे देखकर कि दोनों ही बहुत ज़्यादा खुश थे। इस बच्चे के पैदा होते ही ऊपर से वो लड़के जिन्होंने Vendam को यहाँ कैद किया हुआ था वो सब नीचे उतर कर आते हैं और बहुत ही बेदर्दी से Vendam का गला काट कर उसे मार डालते हैं और Vendam की लाश वहीं पड़ी आज तक सड़ रही है, जिसे दिखाते हुए ये कहानी यहाँ ख़त्म हो जाती है।